हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12th English का फ्लेमिंगो बुक से तीसरा story Deep Water. ठीक है, इसके ऑथर है William Douglas. इनका नाम याद कर लीजिए क्योंकि यही इस story के मेन कैरेक्टर है। मेन कैरेक्टर यानी इस story का जो प्रोटागोनिस्ट है, मेन कैरेक्टर को क्या बोलते हैं? प्रोटागोनिस्ट, तो वो William Douglas ही है। ठीक है, इन्हीं का लाइफ का एक इंसिडेंट यहाँ पर इस story में बताया गया है। इनका जन्म हुआ था मेन मिनीसोटा में। मिनीसोटा एक स्टेट है यूएस में, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। चलिए, तो हमारे जो ऑथर है William Douglas, इन्होंने एक बुक लिखा, उस बुक का नाम था ऑफ मैन एंड माउंटेन्स। ठीक है, William Douglas का पूरा नाम है विलियम ओ Douglas. ठीक है, तो इन्होंने इस बुक, ये बुक लिखा था। इस बुक में इन्होंने बताया कि कैसे एक यंग बॉय जिसका नाम था William Douglas, यानी कि हमारे ऑथर खुद, nearly drowned in a swimming pool, लगभग एक स्विमिंग पूल में डूबते डूबते बचे। ठीक है, वो, वो इस ऐसे में ये बताते हैं कि कैसे आ, उनको पानी के लिए फियर डेवलप हो गया, पानी से कैसे वो डरते थे और फाइनली वो कैसे उसको ओवरकम किए, यही इस पूरा story में हमें पता चलेगा। तो इस पूरे बुक का एक छोटा सा पार्ट एक्सर्प्ट इस story में हमें पढ़ना है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं डिटेल में। देखिए, लिखा हुआ है कि ऑथर यहाँ पे अब नरेट करते हैं कि ये तब हुआ जब मैं 10 या फिर 11 साल का था। ठीक है, तब मैंने ये डिसाइड किया था कि मैं क्या करूँगा, स्विमिंग करना सीखूंगा। समझे कि नहीं? तो ये हम यहाँ पे येलो से हाईलाइट करके रखें, ये याद रखिएगा। जब ऑथर हमारे 10-11 साल के होते हैं तब वो डिसाइड करते हैं कि क्या करना सीखेंगे, स्विमिंग करना सीखेंगे। ठीक है, तो वहाँ पे वो क्या करते हैं, एक स्विमिंग पूल में जाते हैं। A pool in the YMCA in Yakima. Yakima क्या है? एक सिटी है वॉशिंगटन में। ठीक है, तो इस, इस सिटी में ये एक जगह है YMCA, तो वहाँ पे क्या है, एक स्विमिंग पूल है। ठीक है, और वो बोलते हैं कि हम यहीं पे स्विमिंग सीखने जाएंगे, जाना डिसाइड किए। ठीक है, the Yakima river was treacherous. ये वर्ड याद कर लीजिए, इस वर्ड के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। ट्रेचरस वर्ड का मीनिंग होता है अनरिलायबल, अनप्रेडिक्टेबल। ठीक है, मतलब इस ये रिवर जो है याकिमा रिवर, ये काफ़ी अनरिलायबल है, कब क्या हो जाए, कब कौन इसमें डूब के मर जाए, कोई नहीं बता सकता है। ठीक है, मेरी जो माँ थी, यानी William Douglas के माँ, वो कंटिन्यूअसली उनको वार्न करती थी और उनके दिमाग में ये याद, ये यादें ताज़ा रखती थी कि कैसे इस रिवर में कई सारे लोग डूब के मर चुके हैं। ठीक है, लेकिन स्विमिंग सीखने के लिए ये जो हमारा YMCA पूल था, स्विमिंग पूल, यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है, YMCA पूल काफ़ी सेफ था। क्यों? क्योंकि ये जो YMCA स्विमिंग पूल था ये सिर्फ 2 से 3 फीट गहरा था शैलो एंड पे, और जो डीप एंड है वहाँ पे वो 9 फीट गहरा था। स्विमिंग पूल का जो स्ट्रक्चर होता है ना, वो कुछ इस टाइप से होता है।
ये ऊपर में पानी का लेयर है और ये नीचे बेस है इसका, ठीक है। तो बेस ऐसा फ्लैट नहीं होता है, सीधा नहीं होता है, ऐसे ग्रेजुअली इंक्रीजिंग हाइट डेप्थ में जाता है वो। तो ये जो कम गहरा है ना, इसको बोलते हैं शैलो एंड। तो यहाँ पे ये सिर्फ दो से तीन फीट तक गहरा सा, गहरा था, बात गहराई समझ रहे हैं। और जो डीप एंड था, डीप एंड वहाँ पे वो लगभग नौ फीट तक गहरा था। ये दोनों फैक्ट आप याद रखिएगा, इसका जिक्र आगे भी स्टोरी में होगा, ठीक है। तो चूंकि ये काफ़ी कम गहराई है यहाँ पे, यहाँ पे, इसलिए वो बोल रहे हैं कि वाई एम सी ए का जो स्विमिंग पूल है वो काफ़ी सेफ है, ठीक है। और जो ड्रॉप है वो भी काफ़ी ग्रेजुअल है, मतलब यहाँ से यहाँ जो गहराई बढ़ रहा है, डेप्थ जो बढ़ रहा है वो काफ़ी धीरे धीरे बढ़ रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं कि अचानक से दो तीन फीट के बाद अचानक से गड्ढा आया और नौ फीट हो गया, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो हमारे जो ऑथर है वो स्विमिंग सीखने के लिए तैयार होते हैं। वो क्या करते हैं, सबसे पहले a pair of water wings लेते हैं अपने लिए। वाटर विंग्स आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, दोनों बाहों में ऐसे पहनते हैं। आजकल एग्जाम में क्या हो रहा है कि बोर्ड एग्जाम में ये पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन भी आ रहा है, आपको तीन चार पिक्चर दे देंगे, बोलेंगे पहचानिए कौन सा वाटर विंग है, तो आप ये इमेज भी याद रखिएगा, ठीक है। और इसका, इस चैप्टर का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है वो हम वेबसाइट पे प्रोवाइड कर दिए हैं, वहाँ पे जाके उसको जरूर प्रिपेयर करिएगा, ठीक है। तो जो हमारे ऑथर है वाटर विंग्स लेके कहाँ चले जाते हैं, स्विमिंग पूल में जाते हैं। आई हेटेड टू वॉक, और इस पेज में जो है याकिमा रिवर का, अ, स्केच मैप दिया हुआ है, ये देखिए, समझे। ऊपर में जो हमने यहाँ पे देखा था याकिमा, ये एक सिटी का भी नाम है और वहीं उसी के बगल में एक नदी भी जाता है जिसका नाम है याकिमा रिवर, जिसको काफ़ी ट्रेचरस कहा गया है। ये वर्ड जरूर याद रखिएगा, ठीक है। मतलब अनरिलायबल, अनप्रेडिक्टेबल, कब इसमें क्या हो जाए, कब ये किसको मार दे, कोई ठीक नहीं है। चलिए, तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ था, लिखा है कि I hated to walk naked into it. तो हमारे जो ऑथर है विलियम ओ Douglas, वो उनको मतलब स्विमिंग पूल में नंगे उतरना पसंद नहीं था, ठीक है। And so my skinny legs, और जब वो अपना पैंट खोलते थे तो उनका पैर जो था काफ़ी पतला पतला था, तो दुबले पतले टांगों को दिखाना उनको पसंद नहीं था, ठीक है। लेकिन फिर भी वो अपने प्राइड को, अपने मतलब शान को दबा के क्या करते हैं, वो अपना पैंट उतारते हैं और फिर स्विमिंग पूल में उतरते हैं, ठीक है। From the beginning however I had an aversion. Aversion का मीनिंग होता है स्ट्रॉन्ग डिसलाइक, किसी चीज़ से नफरत करना, to the water when I was in it. Starting से ही हमारे जो ऑथर है उनको पानी से नफरत था। अब ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे एक इंसिडेंट बताया गया है। ये तब हुआ जब वो तीन या फिर चार साल के थे और उनके पिताजी उन्हें एक बीच लेके गए, ठीक है।
कैलिफोर्निया में। ही एंड आई, उनके पिताजी और मैं, मतलब मेरे पिताजी और मैं दोनों सर्फ में खड़े थे, लहरों के बीच में खड़े थे। मैं उनको पकड़ के खड़ा हुआ था, लेकिन फिर भी एक लहर आई और मुझे धक्का मार के नीचे गिरा दी और मेरे ऊपर बह गई, ठीक है। मैं पानी में डूब चुका था, मेरे सांस रुक गए थे, मैं काफ़ी डर गया था। पिताजी तो हंस रहे थे, लेकिन मेरे दिल में एक डर बैठ गया, ठीक है, कि इस चीज़ को लेकर डर कि ये जो वेव्स है, ये जो लहरें हैं, समुद्र की लहरें, ये काफ़ी पावरफुल होती है, ठीक है। मेरे पिताजी मुझे पकड़े हुए थे, तभी भी हम नीचे पानी में चले गए, ठीक है। तो ये एक इंसिडेंट बताया गया है कि जब ऑथर तीन या फिर चार साल के थे अपने पिताजी के साथ, तब उनके साथ ये चीज़ हुआ था। ये घटना के कारण उनके मन में काफ़ी डर बैठ गया पानी को लेके, ठीक है। ये वर्ड टेरर याद रखिएगा, आतंक सा बैठ गया उनके मन में, और तब से वो पानी को काफ़ी डिसलाइक करते हैं। लेकिन अभी वो दस या फिर ग्यारह साल का इंसिडेंट वो नरेट कर रहे हैं। अभी वो डिसाइड किए हैं कि वो स्विमिंग सीखेंगे कहाँ पे, Y M C A swimming pool में, ठीक है, जो कि कहाँ पे है, याकिमा में है। याकिमा में एक नदी भी है जिसका नाम है याकिमा रिवर। वो यहाँ पे स्विमिंग नहीं सीख सकते, क्यों? क्योंकि ये काफ़ी क्या है, ट्रेचरस है। बात का गहराई समझ रहे हैं? चलिए इतना बात आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। जब ऑथर हमारे Y M C A swimming pool में जाते हैं तो उनका वो पुराना अनप्लीजेंट यादें ताज़ा हो जाता है, ठीक है, और फिर से वो बच्चा बचपन वाला जो डर है वो वापस उनके अंदर आ जाता है। लेकिन कुछ ही दिनों में वो थोड़ा कॉन्फिडेंस गैदर करते हैं और फिर I paddled with my new water wings, अपने बाहों में वाटर विंग्स पहन के, याद है ना वाटर विंग्स की भूल गए, अपने बाहों में वाटर विंग्स पहन के वो पैडलिंग करना मतलब तैरना स्टार्ट करते हैं, पानी में मारना स्टार्ट करते हैं दूसरे बच्चों को देखकर, ठीक है। And trying to learn by aping them, aping का मतलब होता है कॉपी करना किसी चीज़ को। वो दूसरे बच्चे का कॉपी करके वो स्विमिंग करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। I did this two और थ्री टाइम्स on different days, अलग अलग दिनों में वो ऐसा दो तीन बार किए और वो धीरे धीरे फील एट ईज, पानी के साथ कंफर्टेबल होना स्टार्ट हुए थे। लेकिन तभी एक मिस एडवेंचर हो गया, एक दुर्घटना हो गया। कौन सा दुर्घटना हो गया देखिए। एक दिन क्या हुआ कि वो स्विमिंग पूल में गए, वही Y M C A swimming pool में, जब वहाँ पे कोई नहीं था, काफ़ी शांत जगह था, पानी भी ठहरा हुआ था, कोई हलचल नहीं था, ठीक है। पानी इतना शांत था कि नीचे का जो बॉटम है जिसमें टाइल्स लगा हुआ था वो काफ़ी क्लीन दिख रहा था, एक बाथ टब की तरह, ठीक है। और मुझे काफ़ी डर लग रहा था उसमें अकेले उतरने में, ठीक है। इसीलिए वो क्या करते हैं कि स्विमिंग पूल के साइड में बैठ जाते हैं और दूसरे बच्चों का आने का इंतज़ार करते हैं, ठीक है। फिर ऑथर आगे बोलते हैं कि मुझे ज़्यादा देर हुआ नहीं था इंतज़ार किए हुए कि तभी क्या होता है कि एक बहुत ही हट्टा कट्टा सा लड़का, काफ़ी बॉडी बिल्डर टाइप एक लड़का आता है, जिसको यहाँ पे बोला गया है big big bruiser of a boy, ठीक है। काफ़ी एक मतलब शक्तिशाली लड़का आता है जो कि लगभग अट्ठारह साल का होगा, ठीक है।
उसके चेस्ट पे काफ़ी घने बाल थे, ठीक है, और he was a beautiful physical specimen with legs and arms that showed rippling muscles. Rippling muscles आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ऐसे मसल्स को रिपलिंग मसल्स बोलते हैं, ठीक है, मतलब ऐसे वेव लाइक मसल्स हो। तो एक एकदम परफेक्ट नमूना था ये कि अगर बॉडी हो तो इसका जैसा हो, ठीक है, परफेक्ट बॉडी था। तो वो लड़का आता है और चिल्ला के बोलता है कि हाई स्किनी, ठीक है, बोलता है कि दुबले पतले बच्चे hi, how would you like to be ducked, बोला कि अगर हम तुम्हें उठा कर नीचे पानी में फेंक दे तो कैसा लगेगा। और इतना बोल के वो मुझे उठाता है और मुझे पानी में फेंक देता है। और स्विमिंग पूल में फेंकता है तो फेंकता है, लेकिन आपको पता है कि स्विमिंग पूल एक जगह शैलो है और एक जगह डीप है। शैलो एंड में फेंकने से तो अच्छा है, चलो दो तीन फीट है तो ज़्यादा डर का बात नहीं है, लेकिन वो बच्चा क्या करता है, ऑथर को उठा के डीप एंड में फेंक देता है, ठीक है, and into the deep end. I landed in a sitting position, और ऐसे उठा के फेंकता है कि जैसे वो ऑथर जब बच्चे थे जिस पोजीशन में बैठे हुए थे वैसे ही पोजीशन में उठा के फेंक देता है, ठीक है। तो ऑथर उस पानी में एकदम सिटिंग पोजीशन में नीचे गिर-, गिरते हैं, काफ़ी पानी पी लेते हैं वो, ठीक है, निगल लेते हैं और तुरंत ही कहाँ चले जाते हैं, बॉटम, वो डूब जाते हैं और एकदम स्विमिंग पूल का बॉटम में जाके बैठते हैं, ठीक है। I was frightened, वो ऑथर काफ़ी डर जाते हैं, ठीक है, but not yet frightened out of my wit. मैं डरा तो था लेकिन इतना भी नहीं डरा था कि मैं आउट ऑफ my wits, मेरा दिमाग काम करना बंद कर दे, इतना भी नहीं डरा था। मेरे दिमाग, मेरा दिमाग अभी भी काम कर रहा था। अब कैसे दिमाग काम कर रहा था देखिए, जब ऑथर डूब रहे थे तो उन्होंने एक प्लान बनाया, ठीक है। अभी ऑथर कितने साल के, दस ग्यारह साल के, ठीक है। जब वो डूब रहे थे तो उन्होंने एक प्लान बनाया। प्लान ये था कि जैसे ही उनका पैर बॉटम को टच करेगा वो क्या करेंगे, तुरंत एक बड़ा सा जंप मारेंगे, ठीक है। और जंप मारते ही उनका बॉडी जो है वो कहाँ पे आ जाएगा, सरफेस पे आ जाएगा। और सरफेस पे एक बार आ गए तो वो ऑथर क्या करेंगे, उस पानी पे फ्लैट हो जाएंगे। जैसे स्विमिंग करते हैं तो फ्लैट पानी में फ्लैट रहता है ना हमारा शरीर, और फिर पैडल यानी हाथ पैर हिला के स्विमिंग करके वो पूल के किनारे तक आ जाएंगे, ठीक है। उन्होंने ये प्लान बनाया। लेकिन वो अभी देखिए ये स्विमिंग पूल है हमारा, ये है स्विमिंग पूल, यहाँ पे उनको फेंका गया, वो अभी डूब रहे हैं, धीरे धीरे नीचे जा रहे हैं, ठीक है, धीरे धीरे नीचे जा रहे हैं। तो it seemed a long way down, उनको जो ये नीचे जाने का प्रोसेस है ना वो काफ़ी बड़ा लगा, वो धीरे धीरे डूब रहे थे। वो जो नौ फीट गहरा था ना यहाँ पे, डीप एंड नौ फीट गहरा था, वो लग रहा था कि नाइन्टी फीट इतना गहरा है, ठीक है। And before I touched bottom my lungs were ready to burst, और जब तक वो नीचे गए तब तक उनके लंग्स में काफ़ी ज़्यादा पानी भर गया था, मानो कि वो बर्स्ट हो जाए, ठीक है, इतना पानी भर गया था।
But when my feet hit bottom, जैसे ही मेरा पैर बॉटम को टच किया, मैंने अपना सारा स्ट्रेंथ को समॉन यानी इकट्ठा किया और जैसा मैंने सोचा था वैसा मैंने एफर्ट मारा, ठीक है। मैंने एक बहुत ही बड़ा छलांग मारा ऊपर की तरफ, ठीक है। मैंने तो सोचा था कि मैं ये जब ये छलांग मारूंगा तो मैं एक ठीक ढक्कन की तरह ऊपर पानी में तैरने लगूंगा, एक कॉर्क की तरह, ठीक है। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, मैं काफ़ी धीरे धीरे ऊपर आ रहा था। मैं अब मैंने अपना आँख खोला और मुझे कुछ नहीं दिखाई दिया सिवाय पानी के, ठीक है। हर जगह मुझे पानी ही पानी दिख रहा था और ऐसा पानी था that had a yellow, dirty yellow tinge to it. Dirty यानी वो पानी काफ़ी गंदा था स्विमिंग पूल का, येलोइश कलर था, उनको क्लियर दिख नहीं रहा था, टिंज मतलब कलर, ठीक है। आँख खोले तो उनको पीला पीला पानी दिख रहा था हर जगह। और ये देख ये देख के हमारे जो ऑथर है वो पैनिक कर गए और यही चीज़ सबसे बुरा चीज़ होता है, पैनिक नहीं करना चाहिए था, ठीक है। I reached up as if to grab a rope. Author ऊपर आते हैं, पानी के सरफेस तक आते हैं, मानो एक रस्सी पकड़ने का कोशिश कर रहे हो वो, ठीक है। लेकिन हाथ में क्या आ रहा है उनके, सिर्फ पानी आ रहा है, ठीक है, क्योंकि आसपास सिर्फ पानी है। मेरा दम घुट रहा था, मैंने चिल्लाने का कोशिश किया लेकिन साउंड बाहर नहीं आया। पानी में चिल्लाएंगे तो पानी में तो साउंड ट्रैवल करता है, लेकिन पानी जो है वो साउंड को अब्जॉर्ब भी काफ़ी कर लेता है। तो ये मान लीजिए पानी का लेयर है, ऑथर यहाँ पानी के नीचे है, यहाँ पे यहाँ से चिल्लाए होंगे वो, तो पानी जो साउंड वेव है ना वो पानी में तो काफ़ी फास्ट ट्रैवल करता है, लेकिन ये पानी साउंड को अब्जॉर्ब भी कर लेता है। तो बाहर अगर कोई इंसान खड़ा है तो उसको ये साउंड सुनाई नहीं देगा, ठीक है, उसके कानों तक ये आवाज़ नहीं पहुंचेगा। फिर ऐसा करते करते ऑथर एकदम पानी के सरफेस में आ जाते हैं। पानी के सरफेस में आते हैं तो उनका आँख और नाक तो पानी के ऊपर आता है, लेकिन उनका माउथ जो है वो पानी के ऊपर नहीं आता है, जिस वजह से वो कुछ बोल नहीं पाते और कोई उनका हेल्प करने के लिए आ नहीं पाता है, ठीक है। I flailed at the surface of the water. Flailed मतलब हाथ पैर से पानी पे मारना, ठीक है। वो पानी को पीटे जा रहे थे, सैलोड पानी निकले जा रहे थे और चोक्ड, एकदम पानी उनका अंदर दम घुटा रहा था, ठीक है। I try to bring my legs up. वो, वो जैसा प्लान किए थे कि जब ऐसे ही वो पानी के सरफेस पर आएंगे वो अपना बॉडी को जो है वो इस पर फ्लैट कर लेंगे, इस ऐसे लेट जाएंगे, ठीक है। वो तो इसलिए वो अपना पैर उठाने का कोशिश किए इधर, ठीक है, लेकिन उनका पैर ऐसे लटका हुआ था मानो मर गया हो वो पैर, ठीक है, मानो पैर पैरालाइज हो गया हो, काफ़ी रिजिड सख्त हो गया था, उनका कंट्रोल में नहीं लग रहा था उनका पैर, ठीक है, पैर उठ नहीं रहा था उनसे, ठीक है। A great force was pulling me under. एक बहुत ही ताकतफुल मतलब शक्ति मुझे लग रहा था नीचे खींच रहा है, ठीक है, ग्रेविटी उनको काफ़ी नीचे खींच रहा था। आई स्क्रीम्ड, वो काफ़ी चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, लेकिन उनका आवाज़ सिर्फ पानी ही सुन रहा था, कोई और वहाँ पे था नहीं। I had started on the long journey back to the bottom of the pool. और एक बार फिर से वो अपना लंबा जर्नी स्टार्ट करते हैं। याद है लंबा जर्नी कौन सा? वो अभी डीप एंड में है और फिर से वो नीचे डूबना स्टार्ट कर देते हैं, वो नौ फीट का गहराई, ठीक है। तो ये दूसरा बार वो डूब रहे हैं, ठीक है।
वो पानी में काफ़ी मारते हैं जैसे वो डूबते जाते हैं, और मारने के कारण उनका जो सारा शक्ति था वो सब इसी में खर्च कर देते हैं, तो वो काफ़ी थक चुके हैं। As one in a nightmare fights an irresistible force. ये क्या होता है नाइटमेयर फाइट? कई बार क्या होता है कि हम लोग अपने चेस्ट पे हाथ रख के सो जाते हैं, ठीक है। जब आप छाती पे हाथ रख के सोएंगे ना तो आपको काफ़ी बुरा बुरा सपना आएगा जिसमें आपको कोई मार रहा होगा, ऐसा होता है कई बार, ठीक है। और आपको कोई मारता है तो आप कोशिश करते हैं कि हम उठ के भागें या फिर कुछ काउंटर अटैक करें, लेकिन आप वैसा कर नहीं पाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही सपने को क्या बोलते हैं, नाइटमेयर फाइट। ऐसे ही फाइट में जिसमें एक इररेसिस्टिबल फोर्स, आप बहुत फोर्स लगाते हैं लेकिन आपसे कुछ हो नहीं पाता है, ठीक है। तो कुछ वैसा ही एक्सपीरियंस हमारे ऑथर के साथ हो रहा था। वो नीचे डूबे जा रहे हैं, बहुत कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उनसे कुछ हो नहीं रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब ये बोलने का मतलब ये था कि आप जब भी रात को सोए तो आप अपने चेस्ट पे हाथ रख के मत सोइएगा, ठीक है, नहीं तो बहुत बुरा बुरा सपना आता है और बहुत लोग इसमें मर भी जाते हैं, बहुत लोग पैरालाइज भी हो जाते हैं, ठीक है। इसको हल्के में मत लीजिएगा। चलिए, और ऐसा इसलिए भी होता है, ऐसा ऐसा ये नहीं है कि भूत वगैरह है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आप अपने चेस्ट पे हाथ रखते हैं ना तो हमारा जो हार्ट है उसी पोजीशन में है, हार्ट पे प्रेशर पड़ता है तो शरीर के अलग अलग पार्ट में खून अच्छे से नहीं जा पाता है, ठीक है। तो हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है वो हमें अलर्ट करने की कोशिश करता है कि कहीं हम मर ना जाए, पोजीशन चेंज करो बोल के ऐसा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। I had lost all my breath, उनका पूरा सांस खत्म हो चुका था, उनका लंग्स अब दुख रहा था और उनका सिर भी काफ़ी तेज़ी से दुख रहा था और वो धीरे धीरे डिजी फील कर रहे थे, बेहोश से हो रहे थे, ठीक है। लेकिन फिर से उन्हें वापस वो स्ट्रैटेजी याद आता है। स्ट्रैटेजी क्या है कि जैसे ही वो बॉटम में पहुँचेंगे, नीचे पहुँचेंगे, वो एक छलांग मारेंगे और सरफेस पे आ जाएंगे, ठीक है, कॉर्क यानी ढक्कन की तरह, ठीक है। सरफेस पे आते ही वो फ्लैट हो जाएंगे और फिर अपने आर्म्स को पैडल करेंगे और अपने लेग्स को हिलाएंगे, तब वो उस पूल के एज पे आ जाएंगे, किनारे में आके बच जाएंगे, ठीक है। ये वो फिर से प्लानिंग करते हैं। फिर से वो धीरे धीरे नीचे जा रहे हैं एंडलेसली, मान लो उसका कोई अंत ही नहीं हो, वो नौ फीट उनको बहुत गहरा लग रहा है, ठीक है, क्योंकि पानी में जब डूबते हैं तो काफ़ी स्लो प्रोसेस होता है वो। वो अपने आँख को खोलते हैं और वापस जैसे ही आँख खोलते हैं तो उन्हें क्या दिखता है, वही पीला पीला पानी हर जगह दिखता है, ठीक है। इतना पीला था कि कोई बाहर से अगर देखे तो पता भी नहीं चलेगा कि नीचे कोई बच्चा डूबा हुआ है, ठीक है। और ये सीन को देख के उनके मन में काफ़ी एक शियर स्टार्क टेरर, काफ़ी एक भयानक सा डर उनके मन में बैठ जाता है। ऐसा डर बैठता है कि जिसे कोई समझ नहीं सकता है, ठीक है। ऐसा डर जिसका जिसके ऊपर कोई कंट्रोल ना हो और ऐसा डर जिसको कोई समझ ना पाए, ठीक है। ऐसा डर जिसने ऐसा डर जिसको सिर्फ वही इंसान समझ पाएगा जिसने उसको एक्सपीरियंस किया है, ठीक है। हम और आप समझ नहीं पाएंगे, हमने तो एक्सपीरियंस नहीं किया है, ठीक है। तो वो पानी के नीचे चीखे जा रहे हैं। I was paralysed under water, पानी के अंदर वो लगभग पैरालाइज हो चुके थे, काफ़ी स्टिफ रिजिड, उनका शरीर अब हिल नहीं रहा था, ठीक है। Even the screams in my throat were frozen, ऐसा लग रहा था कि वो जो चीख रहे हैं वो चीख भी जम चुका है, ठीक है, क्योंकि बाहर चीख आ नहीं रहा था। तो सिर्फ मेरा दिल का धड़कन और मेरा सिर का दर्द, यही दो चीज़ से मुझे पता चल रहा था कि मैं अभी भी जिंदा हूँ, ठीक है।
And then in the midst of terror, और यही डर के बीच में मेरे दिमाग में फिर से एक टच ऑफ रीज़न, मेरे दिमाग में एक लॉजिकल थॉट आया। लॉजिकल थॉट क्या था कि I must remember to jump when I hit the bottom. जैसे ही मैं बॉटम में जाऊंगा तो मुझे छलांग लगाना है, ठीक है। At last I felt the tiles under me, और फाइनली मुझे पैरों में टाइल्स टच हुआ, ठीक है। और मानो मेरा जो टोज़ है, पैरों की जो उंगलियां है, वो उन टाइल्स को ऐसे पकड़ने जा रही थी मानो वो उन्हें ग्रैब करना चाह रही हो, ऐसे वो मतलब काफ़ी ईगरली वो जो टोज़ है वो टाइल्स को टच की थी, ठीक है। I jumped with everything I had, जितना भी मेरे अंदर शक्ति था वो लगा के मैंने जंप मारा, but the jump made no difference, कोई अंतर नहीं आया उस जंप से। अभी भी मेरे चारों तरफ पानी ही पानी था, मैं सरफेस पे नहीं पहुंचा, ठीक है। मैं रस्सी, सीढ़ी, वाटर विंग्स हर चीज़ ढूंढने की कोशिश कर रहा था, लेकिन कुछ भी नहीं आ रहा था मेरे हाथ में सिवाय पानी के, और मेरे हर तरफ पीला पानी दिख रहा था, ठीक है। और वो जो डर था, स्टार्क टेरर, वो डर अब और भी मेरे अंदर और भी ज़्यादा आ गया, ठीक है। Like a great charge of electricity, मानो एक बिजली का झटका लगा हो, वो मुझे पूरा हिला के रख दिया, मैं पूरा काँप उठा डर के मारे, ठीक है। मेरे हाथ अब हिल नहीं हिल रहे थे, मेरे पैर भी नहीं हिल रहे थे। मैंने हर जगह हेल्प के लिए चीखा चिल्लाया, लेकिन आवाज़ चूँकि पानी के बाहर आ ही नहीं रहा है तो कोई मेरा हेल्प करने भी नहीं पहुंच पा रहा है। मैंने लास्ट में मम्मी मम्मी बुलाया, ठीक है, आपको पता ही होगा कि लास्ट में कुछ भी हो जाए लास्ट में माँ ही याद आता है, लेकिन तभी भी कुछ नहीं हुआ, नथिंग हैपेंड, कोई उनका हेल्प करने उस समय नहीं आ पा रहा था। And suddenly there was light, I was coming up. फिर अचानक से एक काफ़ी अजीब चीज़ हुआ, हल्का सा रोशनी आया। I was coming out of the awful yellow water. धीरे धीरे तीसरा मतलब देखिए अभी जो वो छलांग मारे थे ना ऊपर में, वो धीरे धीरे ऊपर आ रहे थे और धीरे धीरे उनका जो मुंडी है वो यहाँ तक पहुँच गया, ठीक है। तब उनको थोड़ा लाइट दिखता है, at least my eyes were, ठीक है, वो उनका आँख जो है वो पानी के बाहर आया था। My nose was almost out too, मेरा नाक भी लगभग पानी के बाहर आ ही चुका था, लेकिन तभी वो क्या करते, I started down third time, वो तीसरा बार फिर से अब वो डूबना स्टार्ट कर देते हैं। ऊपर आए थे थोड़ा सा, आँख ऊपर आया, नाक थोड़ा ऊपर आया, फिर वो नीचे डूबना स्टार्ट कर दिए। पहला बार जब वो छलांग लगाए थे तो उनका आँख और नाक दोनों बाहर आया था, मुंह बाहर नहीं आया था, लेकिन इस बार सिर्फ आँख बाहर आया, नाक लगभग बाहर आया था, लेकिन फिर डूबना स्टार्ट कर दिए, ठीक है। आई सक्ड फॉर एयर, जैसे ही वो हल्का सा उनका नाक मतलब लगभग ऊपर आया था यहाँ पे, वो हवा के लिए सोचे कि थोड़ा सांस ले लेते हैं यहाँ पे, लेकिन सांस के बदले उनके नाक में क्या चला गया, पानी चला गया। The yellowish light was going out, और फिर से वो जो लाइट था वो वापस जा रहा था और हर तरफ अंधकार छा रहा था, क्योंकि वो अब तीसरा बार डूबना स्टार्ट कर चुके थे, ठीक है।
Then all effort ceased, ceased मतलब स्टॉप्ड। तब उन्हें, उन्होंने सारा एफर्ट मारना अब बंद कर दिया, ठीक है। वो अब शरीर को छोड़ दिए कि अरे छोड़ो, डूब रहे तो डूब मर जाते हैं। Even my legs felt limp, उनका जो लेग्स था, पैर था, वो भी काफ़ी सुन्न पड़ चुका था। अब blackness swept over my brain, मेरे दिमाग में अंधेरापन छा गया था और मेरे अंदर से अब डर ख़त्म हो गया, वो आतंक ख़त्म हो गया, अब कोई पैनिक नहीं था, ठीक है। अब हम पैनिक करना बंद कर दिए थे, शांत हो गए थे, अब हम पीसफुल हो गए थे, अब कोई चीज़ का डर नहीं था। क्यों? क्योंकि अब वो सोच लिए थे कि अब चलो मरना ही है तो आराम से मरते हैं थोड़ा, ठीक है। और ये काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था, टू बी ड्राउजी, हल्का हल्का नशे में रहना, ठीक है, सो नींद में चले जाना, कोई जंप करने का टेंशन नहीं है। और इतना थक चुके थे कि अब जंप करने का ताकत भी नहीं बचा था उनके अंदर, ठीक है। It's nice to be carried gently, और ऐसा लग रहा था कि पानी उनको अपने गोद में लिया हुआ हो, ठीक है, धीरे धीरे वो नीचे डूबे जा रहे हैं। To float along in space, और वो लग रहा था कि स्पेस में तैर रहे हैं, ठीक है। टेंडर आर्म्स अराउंड मी, कोमल बाहें उन्हें पकड़ी हुई थी, ठीक है, ठीक एक मदर माँ की तरह। Now I must go to sleep, अब मुझे सो जाना चाहिए, ठीक है, मतलब उन्हें अब मर जाना चाहिए। ऐसा सोच के अब एफर्ट मारना छोड़ दिया कि अब उनका बचने की कोई उम्मीद नहीं है, वो अब डूबना स्टार्ट हो चुके हैं। आई क्रॉस टू ऑब्लिवियन, और फाइनली मतलब वो अब बेहोश हो जाते हैं। And the curtain of life fell, वो सोचते हैं कि अब हम ज़िंदगी का जो पर्दा है, मतलब ठीक है एक ड्रामा की तरह, जब ड्रामा अंत होता है तो पर्दा गिर जाता है ना, तो ऐसे उनका ज़िंदगी का जो पर्दा है वो गिर चुका है, क्योंकि उनका लाइफ अब एंड हो चुका है, ठीक है। तो क्या वो ऑथर यहाँ पे मर गए? तो ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि अगर वो मर जाते तो ये फिर ये बुक कौन लिखता है कि नहीं। तो देखिए क्या होता है। फिर अगला पल जो मुझे याद है वो ये है कि मैं अपने पेट के बल स्विमिंग पूल के बगल में लेटा हुआ था और मैं उल्टी कर रहा था, और वो बच्चा जो काफ़ी हट्टा कट्टा था, जिसने मुझे पानी में फेंका था, वो बच्चा बोल रहा था कि मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था। इसका मजाक का चक्कर में अभी हमारे ऑथर का जान चला जाता, ठीक है। तभी कोई उस बच्चे को डांटता है और बोलता है कि ये बच्चा अभी मरने वाला था तुम्हारा मजाक का चक्कर में, चलो छोड़ो अब ये सब बात को, चलो इसको, इस बच्चे को ले जाते हैं अब लॉकर रूम में। मतलब सब कोई ऑथर को उठा के कहाँ ले गए, लॉकर रूम में। कई घंटों बाद फिर वो घर जाते हैं, ठीक है, रेस्ट करने का बाद। ऑथर काफ़ी कमज़ोर फील कर रहे थे, वो काँप रहे थे। जब ऑथर अपने बेड पे सोने जाते थे तो वो काँपते थे, रोते थे, ठीक है। मैं उस रात खा भी नहीं पाया, ऑथर बोलते हैं, ठीक है। कई दिनों तक मुझे ये डर सताता रहा, क्योंकि ये डर मेरे दिल में बैठ चुका था। हल्का सा भी वो टेंशन लेते थे या फिर कोई काम करते थे तो काफ़ी उदास हो जाते थे और उनका जो नीज़ है, घुटना कांपने लगता था। सिक टू माई स्टमक, जब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं ना तो आपका पेट खराब होता है, ठीक है, वोमिटिंग होगा, डायरिया होगा, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ उनके साथ हो रहा था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। I never went back to the pool, इस इंसिडेंट के बाद ऑथर कभी भी उस पूल में वापस नहीं गए, ठीक है, क्योंकि उन्हें पानी के, पानी से डर लगने लगा था। पानी से, पानी से डर लगे तो उसको क्या बोलते हैं, हाइड्रोफोबिया बोलते हैं। इस वर्ड को याद रखिएगा।
ठीक है, फोबिया मतलब डर होता है, हाइड्रो मतलब पानी। I avoided it whenever I could, जब भी मुझे मौका मिलता था मैं पानी को अवॉइड ही करता था। फिर ऐसे करते करते कुछ साल बीत गए और तब उन्हें पता चला about the waters of the Cascades. Waters of the Cascades क्या होता है? कैस्केड सबसे पहले याद रखिए, कैस्केड एक माउंटेन रेंज है, ठीक है, पहाड़ है। तो इस, इस पहाड़ के आसपास कई सारे वाटर बॉडीज़ है, ठीक है। तो इसी वाटर बॉडीज़ को बोला गया वाटर्स ऑफ द कैस्केड। तो ऑथर को इन सब के बारे में पता चला और उनका मन हुआ कि चलो इसमें इसमें थोड़ा जाया जाए, थोड़ा इंजॉय करेंगे, ठीक है। And whenever I did, whether I was wading the Tieton or bumping river or bathing in warm lake of the Goat Rocks, the terror that had seized me in the pool would come back. तो ऑथर तो गए थे यहाँ पे इंजॉय करने वाटर्स ऑफ द कैस्केड्स में, लेकिन जैसे ही वो वहाँ पे गए, भले ही वो पानी को वेड कर रहे हो, वेड करना मतलब पानी में चलना, ठीक है, हेल रहे हो पानी को या फिर नहा रहे हो उस वार्म लेक में ऑफ द ग्रेट रॉक्स, ठीक है, इन कोई भी हल्का फुल्का काम भी कर रहे हो तो उनको मन में वापस फिर से वही डर आ जाता था जब वो स्विमिंग पूल में डूब रहे थे, वो वाला डर, ठीक है। और वो डर इनके ऊपर इतना हावी होता था कि वो एकदम क्या होता था, देखिए, my legs would become paralyse, फिर से उनका पैर काम करना बंद कर देता था। और icy horror would grab my heart, और मेरे दिल में एकदम जमा देने वाला डर जो है, खौफ, वो बैठ चुका था, ठीक है। तो इन, इस इंसिडेंट का देखिए कितना इम्पैक्ट पड़ा है ऑथर के ऊपर। तो एग्जाम में इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि ये जो Y M C A swimming pool में वो डूबे थे उसका इंसिडेंट क्या पड़ा उनके लाइफ पे। तो पहला इम्पैक्ट तो ये पड़ा कि उनको पानी से डर लगने लगा, ठीक है, वो वाटर ऑफ द कैस्केड्स को एंजॉय नहीं कर पाए, भले ही कितना भी हल्का एक्टिविटी हो, पानी को पानी में हेलना हो या फिर पानी में नहाना हो, वो ये सब एक्टिविटी भी नहीं कर पा रहे थे। क्यों? क्योंकि जैसे ही वो पानी में उतरते थे तो उनको ये सब चीज़ होता था, उनका लेग्स पैरालाइज हो जाता था, हॉरर मतलब काफ़ी डर आता था, उन डर जो था उनके दिल में बैठ चुका था, ठीक है। फिर इसके अलावा देखिए, ये जो हैंडीकैप था, ये जो मतलब उनको बीमारी लग गया था, ये कई सालों तक उनके साथ रहा, ठीक है। In canoes on Maine lakes fishing for landlocked salmon. Canoes क्या होता है आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ऐसे बोट को कैनोज बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसे बोट में जब ऐसे कैनोज में बैठकर जब वो फिशिंग करने निकलते थे for landlocked salmon, salmon fish आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इनको फिशिंग करने निकलते थे या फिर बास फिशिंग करने के लिए निकलते थे न्यू हैम्पशायर में, या फिर ट्राउट फिशिंग के लिए निकलते थे, ठीक है, डेशूट और मेटोलियस में in Oregon. Fishing for salmon on Columbia, at Bumping Lake in the Cascades, wherever I went, कहीं भी कुछ भी फिशिंग करने जाते थे The haunting fear of the water followed me, वही पानी वाला डर मेरे साथ चला जाता था, ठीक है, मेरे को हर जगह डर लगता था। तो मेरा सारा फिशिंग ट्रिप्स रुइन हो जाता था। Deprive me of the joy of canoeing, मैं कैनोइंग का मज़ा नहीं ले पाता था, बोटिंग का मज़ा नहीं ले, ले पाता था, और स्विमिंग का तो भूल ही जाइए। तो इन सब चीज़ों से वो वंचित रह गए। क्यों? क्योंकि उनके अंदर पानी का डर बैठ गया था। तो ये सब इम्पैक्ट पड़ा उन पर, ठीक है। जो जो रेड से अंडरलाइन किए है वो सब उन पर इम्पैक्ट पड़ा है उस इंसिडेंट का। इसका डिटेल आंसर आपको मेरे वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, वहाँ पर जाके देख लीजिएगा, काफ़ी अच्छे तरीके से लिखे हैं, ठीक है। अभी आप सिर्फ समझते चलिए। I used every way I knew to overcome this fear, मैंने हर तरीका अपनाया इस डर पे काबू पाने का, लेकिन ये डर मेरे को पूरा अपने अंदर जकड़ लिया था। फाइनली एक अक्टूबर में वो डिसाइड करते हैं कि वो एक टीचर को, एक इंस्ट्रक्टर को लाएंगे और उनसे स्विमिंग सीखेंगे। ये स्टेप उन्होंने बहुत अच्छा लिया, क्योंकि अभी तक वो खुद से कोशिश कर रहे थे, काफ़ी मुश्किल हो रहा था, लेकिन जैसे ही ये गुरु उनको जब मिल जाएगा ना, तब ईजी होगा उनके लिए, ठीक है। वो एक पूल में जाते हैं और वहाँ पे five days a week practice करना स्टार्ट करते हैं, एन आवर ईच डे, हर दिन एक घंटा प्रैक्टिस करते हैं। अब टीचर वहाँ पे क्या रोल परफॉर्म करते हैं देखिए, वो जो इंस्ट्रक्टर थे उन्होंने उनके कमर में एक बेल्ट बांध दिया, ठीक है। फिर वो क्या करते हैं, एक पुले लेते हैं, पुले समझते हैं आप, इस पिक्चर पे देख सकते हैं, इसको पुले बोलते हैं, ठीक है। तो उस पुले के थ्रू एक रस्सी उनके कमर में था और रस्सी का दूसरा एंड उनके हाथ में था, ठीक है। He held on to the end of the rope and we went back and forth, और ऐसे करके उनको बोलते थे आप अब तैरो, क्योंकि अब तो डर नहीं था, क्योंकि जो इंस्ट्रक्टर थे वो उस रस्सी के दूसरे एंड को पकड़े हुए थे पुले के थ्रू। यहाँ पे देखिए, a rope attached to the belt went through a pulley that ran over an overhead cable. जैसे कि आप इस इमेज में समझिए, ये मान लीजिए है स्विमिंग पूल का ऊपर का सरफेस वाटर, ठीक है। तो ऊपर में एक ओवरहेड केबल था, एक रस्सी गया हुआ था, तो यहाँ पे पुले को लटका दिया गया था, ठीक है। फिर यहाँ पे है हमारे इंस्ट्रक्टर मान लीजिए, और यहाँ पे है हमारे ऑथर William Douglas, ठीक है। तो इनके कमर से एक रस्सी था, रस्सी को बांध के इस पुले के थ्रू रस्सी का दूसरा एंड इंस्ट्रक्टर पकड़े हुए थे, समझ रहे हैं? और तब इनको बोला गया बैक एंड फोर्थ, यहाँ पे ऐसे ऐसे करके तैरो। चलिए, across the pool hour after hour, day after day, week after week, हर यही प्रोसेस चलता रहा, ठीक है। On each trip across the pool a bit of the panic seized me, हर हर एक ट्रिप में वही पैनिक जो कि, वो किए थे जब वो दस ग्यारह साल के थे, वही पैनिक वैसा ही पैनिक वापस उनके अंदर आता था, ठीक है। लेकिन ईच टाइम, लेकिन हर बार जब इंस्ट्रक्टर थोड़ा रस्सी को ढीला छोड़ते थे तो वो पानी में डूबना स्टार्ट कर देते थे हमारे ऑथर, ठीक है। और जैसे ही वो डूबते थे वही पुराना डर वापस उनके अंदर आ जाता था और उनका पैर लगभग जम जाता था। ऐसा ऐसा करते करते लगभग तीन महीना बीत, बीता, तब जाके ये टेंशन थोड़ा कम हुआ, ठीक है।
फिर आगे देखिए, Then he taught me to put my face under water and exhale and to raise my nose and inhale. तब वो इंस्ट्रक्टर उन्हें एक टेक्निक सिखाते हैं कि पानी के अंदर जब हो तो सांस छोड़ना है और पानी के बाहर जब हो तब नाक बाहर करना है और सांस लेना है, ठीक है। तो ऐसी ये एक्सरसाइज जो थे हमारे ऑथर सौ बार ऐसा करते हैं। फिर बिट बाय बिट धीरे धीरे करके हल्का हल्का करके वो जो पैनिक था, वो जो डर था मेरे अंदर, वो कमने कमना शुरू हो गया। शेड पार्ट, शेड मतलब कमना शुरू हो गया, ठीक है। तो एक तो उन्होंने सांस, इंस्ट्रक्टर ने सबसे पहले सांस लेना सिखाया। इसके बाद now he held me at the side of the pool. अब इंस्ट्रक्टर ऑथर को पूल के एक किनारे ले गए, ठीक है, और बोले कि अब अपने पैर से इस पानी में मारो, ठीक है। कई हफ्तों तक मैंने यही किया। सिर्फ सबसे पहले तो मेरा पैर, शुरू शुरू में मेरा पैर तो काम करना बंद कर देता था, लेकिन धीरे धीरे ये टेंशन ख़त्म हुआ और मैंने अपने पैर पे कमांड पा लिया, ठीक है। बार बार जो उनका पैर सुन पड़ जाता था पानी में, वो चीज़ ख़त्म हुआ, ठीक है। फिर ऐसे ही करके बहुत सारा टेक्निक अपना के पीस बाई पीस करके वो जो इंस्ट्रक्टर थे उन्होंने ऑथर को एक स्विमर बना दिया, ठीक है। और जब उन्होंने हर एक टेक्निक को परफेक्ट कर दिया तो उन्होंने he put them together into an integrated whole. उन्होंने बोला कि अप्रैल मंथ में बोला कि चलो अब तुम तैर सकते हो, dive off and swim the length of the pool. अभी एक छलांग मारो और पूरा स्विमिंग पूल का एक चक्कर काट के आओ। और कैसे चक्कर काटो? क्रॉल स्ट्रोक। क्रॉल स्ट्रोक क्या होता है? एक स्विमिंग टेक्निक है, आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इसको क्रॉल स्ट्रोक बोलते हैं, ठीक है। तो इसको भी याद कर लीजिए, एग्जाम में हो सकता है क्रॉल स्ट्रोक का मीनिंग पूछे चार पांच पिक्चर दे के, तो ये इमेज याद होना चाहिए आपको। I did, और मैंने उस स्विमिंग पूल का पूरा पूरा स्विम तैर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे इंस्ट्रक्टर का काम खत्म हो गया, but I was not finish, लेकिन मेरा काम खत्म नहीं हुआ था। इंस्ट्रक्टर का काम था कि उनको स्विमिंग सिखा देना, उन्होंने स्विमिंग सिखा दिया, काफ़ी अच्छा सिखाए। एग्जाम में भी इनका रोल के बारे में पूछा जाता है कि उन्होंने क्या क्या परफॉर्म किया एक्टिविटी। तो सबसे पहले तो पूले वाला बात लिखना है, फिर उन्होंने सांस लेना सिखाया, ठीक है। सांस लेने के बाद उन्होंने लेग्स का वर्कआउट कराया, तो ये सब बात आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। डिटेल आंसर आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा। तो इंस्ट्रक्टर का काम यहाँ पे ख़त्म हो गया, लेकिन ऑथर अभी भी सेटिस्फाइड नहीं थे। वो अभी भी सोच रहे थे कि क्या होगा अगर वो डर फिर से मेरे अंदर आए, जब मैं पूल में अकेला रहूँगा तो हो सकता है वो डर वापस फिर से आए। तो मैंने कोशिश किया, मैंने उस स्विमिंग पूल का पूरा अप एंड डाउन जो लेंथ था उसको पूरा तैरा, ठीक है। और कभी-कभी टाइनी वेस्टिजेस, मतलब हल्का हल्का उस डर का जो पार्ट था वो आता था, मुझे डर लगता था हल्का हल्का, but now I could frown, लेकिन अब मैं, मैं इतना कॉन्फिडेंट था कि मैं डर को ही डराता था। फ्राउन मतलब, मतलब गुस्से से देखना, ठीक है। And say to the terror, और मैं उस डर को कहता था कि क्या तुम मुझे डराने का कोशिश कर रहे हो, वेल हेयर्स टू you, अब देखो तुम। And off I would go for another length of the pool, और फिर तब जैसे ही मुझे कोई डर लगता था मैं वापस पूरा स्विमिंग पूल को तैर लेता था, ठीक है। तो ये कब तक चला? जुलाई तक चला। थोड़ा एक्टिविटी ट्रैक कीजिएगा, देखिए अक्टूबर में उन्होंने स्विमिंग सीखना स्टार्ट किया था, है कि नहीं? ऐसा करते करते यहाँ पे आ, आ चुका है अप्रैल मंथ में उन्होंने स्विमिंग सीख लिया। अब आ गया जुलाई मंथ, ठीक है। जुलाई मंथ तक वो स्विमिंग पूल में ही प्रैक्टिस करते रहे थे, लेकिन अभी भी वो सेटिस्फाइड नहीं थे हमारे ऑथर। उनको अभी भी ये श्योर नहीं था कि ये डर पूरा पूरी मेरे अंदर से गया है कि नहीं। So I went to lake, वो कहाँ पे जाते हैं? लेक वेंटवर्थ में जाते हैं इन न्यू हैम्पशायर, ठीक है। फिर एक डॉग से छलांग लगा देते हैं, टिग्रिस आइलैंड का वहाँ पर एक डॉग था, वहाँ छलांग लगाते हैं और दो माइल तैरते हैं। दो माइल कितना होता है? एक माइल जो होता है ना वो होता है अप्रॉक्स 1.6 किलोमीटर के इक्वल, ठीक है। तो दो माइल अप्रॉक्स 3.2 किलोमीटर, इतना किलोमीटर वो तैरते हैं, ठीक है। Across the lake to Stamp Act Island, यहाँ तक तैरते हैं। कैसे तैरते हैं? तो क्रॉल स्ट्रोक ये तरीका से तैरते हैं। ब्रेस्ट स्ट्रोक क्या होता है आप ये देख सकते हैं, इसको बोलते हैं ब्रेस्ट स्ट्रोक, ठीक है। फिर साइड स्ट्रोक, इसका भी इमेज आप देख सकते हैं, इसको बोलते हैं साइड स्ट्रोक, बैक स्ट्रोक, इन सब तरीका से वो तैरते हैं, ठीक है। और ऐसा करते वक्त सिर्फ एक बार ही वो डर उनके अंदर वापस फिर से आता है। जब वो लेक के एकदम बीच में थे ना, ज-, और जैसे ही उन्होंने अपना फेस को नीचे किया तो वो देखे कि वो बॉटमलेस वाटर था, उनको कुछ नज़र नहीं आ रहा था नीचे में, सिर्फ पानी ही नज़र आ रहा था। तो वापस से उन्हें वो डर हल्का सा आया था, लेकिन तभी वो क्या करते हैं, हंसते और बोलते हैं कि वेल, जो मिस्टर टेरर बोलते हैं कि मिस्टर डर, what do you think, क्या तुम सोचते हो इस बार तुम मेरा क्या कर लोगे। और इतना बोलते ही वो डर चला गया और मैं वापस तैरना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। लेकिन अभी भी वो सेटिस्फाइड नहीं थे, अभी भी उनके अंदर हल्का सा डाउट था कि कहीं ये डर वापस फिर ना आ जाए। जैसे ही उन्हें पहला अपॉर्चुनिटी मिला तो वो ऑथर जो थे वेस्ट की तरफ गए, टाइटॉन तक गए, to Conard Meadows, up the Conard Creek trail to Meade Glacier and camped in the high meadow by the side of Warm Lake. इन सब जगह से होते हुए वो फाइनली पहुंचते हैं मिड ग्लेशियर और यहाँ पे जाके एक कैंप लगा लेते हैं, ठीक है, by the side of Warm Lake, Warm Lake के किनारे एक कैंप लगा लेते हैं, ठीक है। और अगली सुबह वो अपना कपड़ा खोलते हैं और उस लेक में, वार्म लेक में छलांग लगा देते हैं, ठीक है। And swam across to the other shore and back, और एक किनारे से दूसरे किनारे तैर तैरे स्विमिंग करते हैं, ठीक है। ठीक उसी तरह का, ठीक उसी तरीके से जैसे कि, अ, Douglas कॉर्प्रॉन ने किया था, ठीक है। ये शॉर्ट फॉर्म है Douglas का, तो ये, ये भी काफ़ी फेमस स्विमर थे, ठीक इनकी तरह वो भी तैरना स्टार्ट कर दिए थे हमारे author. I shouted with joy, तब मैं काफ़ी खुशी से चिल्लाया, एंड द गिलबर्ट पार्क जो था पूरा गूंज उठा। I had conquered my fear of water, मैंने अपने डर पे काबू पा लिया था, ठीक है।
और ये जो मेरा पूरा एक्सपीरियंस रहा ना, ये काफ़ी डीप मीनिंग लेके आया मेरे लिए, क्योंकि only those who have known stark terror and conquered it can appreciate. वही लोग इसको समझ सकते हैं जिनके अंदर ये काफ़ी डर बैठ चुका था और जिन्होंने इस डर पे काबू पाया है, वही इसका खुशी जो है समझ सकते हैं, इसको अप्रिशिएट कर सकते हैं। मौत में शांति तो मिलता है, there is terror only in the fear of death. जब आप मौत से डरेंगे ना तभी आपको डर लगेगा, ठीक है। और रूजवेल्ट ने काफ़ी अच्छे तरीके से इस बात को बोला है। उन्होंने एक बात बोला है कि all we have to fear is fear itself. हमें सिर्फ एक ही चीज़ से डरना चाहिए, वो है डर, ठीक है, और किसी चीज़ से नहीं डरना चाहिए। Because I had experience both the sensation of dying and the terror that fear of it can produce, the will to live somehow grew in intensity. यहाँ पे बोलते हैं कि चूंकि मैंने, हमारे ऑथर ने दो चीज़ एक्सपीरियंस किया, एक तो उन्होंने मौत का एक्सपीरियंस भी ले लिया और इस एक्सपीरियंस का वजह से जो इम्पैक्ट पड़ता है, जो डर का इम्पैक्ट पड़ता है, वो कोई भी चीज़ अच्छे से काम नहीं कर पाते, कोई भी चीज़ इंजॉय नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो चूंकि ऑथर ने ये दो चीज़ एक्सपीरियंस किया है तो अब उनके अंदर जो जीने का चाह है वो और भी ज़्यादा बढ़ चुका है, ठीक है। At last I feel released, और अंत में उन्हें काफ़ी एक फ्री महसूस होता है, ठीक है। Free to walk the trails, भले ही ट्रेल्स मतलब ऐसे पतले पतले रास्ते को ट्रेल्स बोलते हैं, तो इन रास्तों में चलना हो या फिर पहाड़ों पे क्लाइंब करना हो, ठीक है, मुझे अब किसी भी चीज़ से डर नहीं था, समझे कि नहीं। तो इसी के साथ ये स्टोरी एंड हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये स्टोरी समझ में आया होगा और आपको इससे काफ़ी चीज़ सीखने को भी मिला होगा कि कैसे हमें किसी भी चीज़ से डरना नहीं चाहिए। कभी भी आपको डर लगे आप उस चीज़ को थोड़ा थोड़ा काम, उस पर काम करना स्टार्ट कर दीजिए, वो डर अपने आप ख़त्म होगा, समझे कि नहीं। चलिए, तो ये स्टोरी एंड होता है। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर एक लाइक कीजिए, और सिर्फ स्टोरी सुनने से काम नहीं होगा, आपको वेबसाइट पर जाकर इसका क्वेश्चन आंसर भी प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है, क्योंकि आजकल वो बच्चा वाला क्वेश्चन आता नहीं है, बहुत ही अलग लेवल से क्वेश्चन आता है। आप वेबसाइट पर क्वेश्चन जो दिया हुआ है उनको देखिएगा, आपको जो वहाँ पर बहुत आइडिया मिलेगा, समझे। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं। कोई डाउट कन्फ्यूजन है तो कमेंट करके आप पूछिएगा। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.